साथियों, अक्सर गेहूं की बालियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है और देखने में बहुत ही ख़राब लगती है और इससे हमारा उत्पादन भी प्रभावित होता है। साथियों, गेहूं की बालियां टेढ़ी मेढ़ी ना हो इसके लिए क्या करना चाहिए? साथियों, आज के इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे। दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है NKY farmer channel पर। आप सभी से हाथ जोड़कर विनती है, जो साथी हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं वो किसान साथी वीडियो को लाइक व चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। घंटी वाले बटन को दबा दे और ऑल पर सेट कर ले ताकि आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख पाए। साथियों, दो ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से हमारे गेहूं की बालियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। साथियों, पहला कारण है खेत में मैंगनीज की कमी का होना या फिर एक ही खेत में हर साल गेहूं की खेती करना भी इसका मुख्य कारण है, या फिर ज़मीन ज़्यादा रेतली होने के कारण भी यह रोग लग जाता है, या फिर ज़मीन में ज़्यादा जल भराव होने से भी यह रोग लग जाता है। इसके अलावा जिस खेत में लगातार धान लगाया जाता है वहाँ गेहूं की फसल में मैंगनीज की कमी से पीलापन आ जाता है। ऐसे खेतों में मैंगनीज की कमी आ जाती है। साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारी फसल में मैंगनीज की कमी आती है तब हमारी फसल हल्की पीली व स्लेटी रंग की दिखने लग जाती है। जब हमारी फसल में यह कमी आ जाती है तब हमारी गेहूं की बालियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। साथियों, जब आपकी गेहूं की ऊपर की पत्तियां पीली व स्लेटी रंग की दिखने लग जाती है और आपको ये पता लग जाता है कि आपके खेत में मैंगनीज की कमी आ गई है। और कुछ इसकी निशानी भी हम आपको बता देते हैं, इससे हमारी गेहूं की बालियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। तो इस रोग की रोकथाम के लिए शुरुआती दौर में आप अपनी फसल में पहला पानी लगाने के बाद एक स्प्रे मैंगनीज की करनी है और दूसरा पानी लगाने के बाद एक बार फिर मैंगनीज की स्प्रे आपको करनी है। और जब हमारी गेहूं की फसल में गाबा बनना शुरू हो जाता है तब एक स्प्रे पानी लगाने से पहले और दूसरा स्प्रे पानी लगाने के बाद मैंगनीज का स्प्रे अवश्य कर देना चाहिए। साथियों, इसका दूसरा मुख्य कारण है जिससे हमारी गेहूं की बालियां टेढ़ी मेढ़ी निकलती है। हमारी गेहूं की फसल में चौड़ी पत्तियों पर जो नदीन बैठे होते हैं उनको मारने के लिए आप टू फोर डी का स्प्रे करें। जिन किसान भाइयों ने अपनी फसल सही समय पर बोई है, उसकी बिजाई की है, वो उन्हें अपने खेत में 35 से 40 दिन पर, और जिन किसान भाइयों ने पछेती बिजाई की है वो किसान भाई 45 से 50 दिन पर अपनी फसल में टू फोर डी का स्प्रे अवश्य कर दे। साथियों, गेहूं की बालियां टेढ़ी मेढ़ी ना हो उससे बचने के लिए दो चीज़ अवश्य करें।
एक तो मैग्नीज की स्प्रे अवश्य करें। दूसरा, अगर आपकी फसल में चौड़ी पत्तियों पर नदीन कीट बैठे हैं तो उसके लिए आप टू फोर डी का स्प्रे अवश्य करें, समय पर करें और अपने खेत में मैग्नीज की कमी मत होने देना। तो साथियों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।